JDU के महासचिव KCTyagi JDU और एनडीए में बेहतर COORDINATION नहीं होने पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा आ, कहा था कि एनडीए के घटक दलों के बीच बेहतर समन्वय न होने की वजह से एनडीए में बिखराव हो रहा है। अगर समन्वय होता तो शिवसेना साथ नहीं छोड़ती। KCTyagi से बात की है हमारे सहयोगी कमलेश सिंह ने।
एनडीए ताश के पत्तों की तरह ढेर होती जा रही। पहले महाराष्ट्र और झारखंड में लोजपा और JDU पहले ही पूछी गए। मेरे साथ JDU के प्रधान MAHASACHIV केसी त्यागी। सर, क्या वजह है कि एनडीए ताश के पत्तों की तरह ढेर होती जा रही?
नहीं, एनडीए इकट्ठा है। कुछ सवालों को लेकर के कंफ्यूजन हुआ है, खासतौर से झारखंड में, जहां एलजेपी JDU अलग चुनाव लड़ रहे हैं और अभी तक आजसू के भी अलग से चुनाव लड़ने की खबरें हैं। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण घटनाक्रम महाराष्ट्र का है, जहां 30 साल पुराना एक साथी अलग हुआ है। अगर विचार विमर्श का दौर निरंतर जारी रहा होता, संवादहीनता ना रही होती और कोई ऐसा मैकेनिज्म बिल्डअप हुआ होता जिसके तहत सभी घटक दल समय समय पर बैठ कर के आपसी मतभेद बुला पे चर्चा कर लिए होते, तो आज श्री फडणवीस के नेतृत्व में वहां पर एनडीए की सरकार हुई होती। तो कुल मिला के सारा घटनाक्रम निराशाजनक है।
आप जिस मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं वो मैकेनिज्म क्या है सर? जो आप जो एनडीए में वही वाली मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं?
नहीं, हमारा मानना है कि तब में अब में एक बुनियादी फर्क है। उस समय भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन उनको अकेले बहुमत प्राप्त नहीं था। इस समय उनको दोनों बारों से स्पष्ट बहुमत प्राप्त है। उसके बावजूद भी हमारा आग्रह होगा बड़ी पार्टी होने के नाते कि वो इन सवालों पर बहस करके कोई सामंजस्य स्थापित करने का प्रयास करें, ताकि जो संगठनात्मक विवाद हैं वो भी ना झलकें और वैचारिक एकरूपता भी दिखाई दे।
कैमरा राहुल के साथ Kamlesh Singh, R9 TV, Delhi.